आज मैं आपको जटपट बनने वाली खीर की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वह भी बीना घी के जी हाँ बीना घी के मैं ये घीर बनाने वाली हूँ जो के साबू दाने और चावल से बनके तयार होंगी और सिफ दस से पंदा मीट में आप इसको घर पे बना सकते हैं और इतनी टेस्टी बनेंगी कि आप एक बार ट्राय करेंगे तो हमेशा इसी तरीके से बनाएंगे हमने साबू दाने को भीगा दिया है और एक तरफ चावल को भीगा दिया है ये जटपड बनके तेयर है अगर आपके पास टैम ना हो तो आप इसे बना सकते हैं दस मिट के लिए हमने चावल को भीगो दिया था और दस मिट के लिए साबू दाने को दोनों को हमने भीगो द और इसे एक फुकर में निकाल ली जिसमें हम आगे इसमें बोईल करेंगे हुआ पाणी को भी मैंने ऐसी की हूँ शाबुदाने को भी अगर हाला कि ये पानी भी यूज सकते हैं पर मैं इसे पहले एक बार वॉश करना भूल गई थी इसलिए मैंने इसे पानी ने ठालिया है है को कुकर में ले रहे और मैंने इसमें आतर लिल्टर डूद्ध दाल कर इसको 10-15 मिट के लिए ऐसे ही इसे भीगा के रख दी हूँ दूद में भीखा के रखी हूं मैंने इसे चालू नहीं की हूं मतलब इसमें ही रखी हूं क्योंकि बॉइल भी इसी में करना था इसलिए मैंने कुकर में इसे वाश भीगा दी हूं इसे मैं इसे छोड़ दूगी इसे ढख के रख दूगी 10-15min हो चुके या देए अच्CH होची तरीके से भीग चुख नहीं है बहुत अच्छी तरीके से भीग टूख लेंगे ऐसे शाव पालेंगे हाँ लोगा है अब ही अच्छी तरीके से भीग चुके हैं नहीं हогड करते वंग शाय है इसे यह बॉइल हो चुके हैं, यह हमारे हमने साइड में शक्कर यह सब रखे हैं, अब एक पैन में हमने एक से दिर लीटर दूद लिया है, इसे भी हम बॉइल कर लेंगे, पस्टर पाउडर भी मैंने पहले ही रखा हैं, और यह सब ब्राइफ रूट्स मैंने बारिक कर ली ह ध्यान रखे हैं, मैंने इसमें घी का यूज नहीं किया है, विडाउड घी के मैं यह खीर बनाने वाली हूँ आज, इलैची पाउडर, सब ड्राइफ रूट्स, और कस्टर पाउडर शकर है, और यह हमने साबु दाने और चावल, कस्टर पाउडर दालेंगे इसमें, दू तर्शेइस में थोड़ा सा गाड़ा हो जाएगा, इसमें थोड़ा भी कस्टर पाउडर राप दालेंगे तो चलेंगा, क्योंकि सबॉदान और चावल से वैसे भी खीर बहुत गारी बनती है, अब कलर भी हलका है यलो हो गया हम इसमें शकर डालेंगे, दो ली टर के साब स लेकित ऐत्ते ते गाली और तक confirma यहेस को जुदू में बनाती है तो pas 006 Cannes णोना में आप्ते काव खूल है थाज़ी नहीं होसा यह बनात है शेक वीलागी प्रूसलियों नहीं suppose देट्स भी उसमें हमेशा दालती हूं अच्छी तरह के से इसको बॉइल करती हूं जो भी जो हमें इस तरीके से मिल जाते हैं और यह चीर आप चार पांच दिन रखके भी इसे खा सकते हैं इसमें घी नहीं है यह जितनी चील्ड होंगी उसे बाहर निकालेंगे आप वाइल दूद उसमें मिलाएंगे और फिर खा सकते हैं या फिर बिना गरम करें भी अब इसे खा सकते हैं चील्ड भी यह बहुत अच्छी लगती है यह हमने चावल और साबुदाना जो हमने वाला था उसमें धीरे-धीरे कटके एट करते जाएंगे और यह खीर को हिलाते अब हम इसमें दूरे-धीरे एट करते जाएंगे और इसे अच्छी तरीके से लालिए और दस मीट के लिए इसे और बॉइल कर लिए अच्छी तरीके से बॉइल हो चुकी है लेक ने में भी टेस्टी और खाने में भी टेस्टी है और बहुत हिल्की होती है और से सुन Πेर्यों दोपने कर्ण दोपए ज़्य Gamma आज रुफैल चेक करके बताएंगा हमारी खीर पैसी बनी है किर रुफैल ने तेस्टि लगी है कि इसे तो बढ़ाश नहीं हो रहा था आज जल्दी से रुफैल ने टेस्ट किया है पर रुफैल को बहुत टेस्टी लगी इस तरीके से आप भी एक बार ट्राय कीजें दस जब भी आपके मेहमान हो और आपको कुछ पता नहीं क्या कि में सुट्स में क्या बनाना चाहिए तो इस तरीके से आप खीर बनाईए जो 10-15 मीट में रेडी हो जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी होती है और विडाउट घी के बनती है इसलिए इसको गरम करने के भी जर्रत में है आप इसे ठंडा ही सर्फ कर सकते हैं रुफैल को तो बहुत मज़ा रहा है बहुत टेस्टी लग रही है और मैंने जो पूरिया बनाई थी उसकी भी रेसिपी में आगे ब्लॉक में आपके साथ शेयर करूंगी उस तरीके की पूरी भी आप इसके साथ खा सकते है वो पूरी भी बहुत क्रिस्पी और बहुत टेस्टी होती है तो यह खीर का जो मज़ा है वो दुगना हो जाता है उससे देखिए हमारी खीर बनके तयार होगे है रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेर प्लीस लाइक और शेर जरूर कीजिए